नमस्कार दोस्तों, आज की एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है आपका अपना चैनल Gyan Zoom में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे आपका आधार कार्ड npci से लिंक है या फिर नहीं है, आपका आधार कार्ड bank account से लिंक है या फिर नहीं है, हम किस तरीका से पता कर सकते हैं, और अगर आपका आधार npci से लिंक है तो फिर किस bank account के साथ लिंक है, और अगर bank account के साथ लिंक नहीं है तो फिर आप किस तरीका से आधार को bank account के साथ लिंक कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले ये जानना जरूरी है कि आधार कार्ड npci से लिंक होना क्यों जरूरी है। आपको हम यहाँ पर बता दें, आप किसी भी सरकारी योजना का लाभ लेना चाहते हैं, वैसे अब जितने भी सरकारी योजना है उन सभी का पैसा सीधे लाभार्थी के खाते में ट्रांसफ़र होता है। ऐसे में हम किसी भी सरकारी योजना की बात करें, जैसे कि छात्रवृत्ति, पेंशन, शौचालय निर्माण की राशि या फिर गैस सिलेंडर की सब्सिडी का पैसा हो, चाहे आवास योजना के तहत मिलने वाला पैसा हो या फिर पीएम किसान सम्मान निधि का पैसा हो, सब कुछ आधार लिंक्ड अकाउंट यानी कि npci से जो आपका bank account link है उसी खाते में सरकारी योजना का पैसा मिलता है। अगर आपका bank account आधार से यानी कि npci से लिंक नहीं है तो फिर आप डायरेक्ट बेनिफिट का पैसा आपको नहीं मिलता है। तो यहाँ पर किसी एक खाते को npci से लिंक करवाना जरूरी होता है। यदि आपका एक से अधिक bank account है तो आप किसी एक खाते को npci से लिंक करवा सकते हैं। यदि आपका अकाउंट npci से लिंक है तो फिर जितने भी सरकारी योजना का पैसा है वह आपके npci से लिंक बैंक खाते में सीधे आ जाता है। इसके अलावा अभी हाल ही में npci ने एक नया सर्विस लॉन्च किया है। यदि आपके पास डेबिट कार्ड यानी कि एटीएम कार्ड नहीं है और आपका bank account npci यानी कि आधार से bank account link है तो फिर आप लोग आधार नंबर के माध्यम से ही यूपीआई का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, यूपीआई पिन सेट कर सकते हैं। तो चलिए हम किस तरीका से पता करेंगे कि हमारा bank account आधार से लिंक है या फिर नहीं है, यानी कि हमारा खाता npci से लिंक है या फिर नहीं है। उसके बाद हम वीडियो के आगे आपको बताएंगे कि आपका bank account यदि आधार से लिंक नहीं है तो फिर आप किस तरीका से आधार से bank account को लिंक करवा सकते हैं। दोस्तों, आप मोबाइल में गूगल या फिर क्रोम को ओपन कर लीजिए। चलिए ओपन कर लेते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है UIDAI। चलिए सर्च कर लेते हैं। आप यहाँ पर जैसे ही UIDAI type करेंगे, यहाँ पर देखिए आ जाएगा आधार का वेबसाइट U I D I dot G O V dot in. आप इस पर क्लिक करेंगे। अब आपको इस तरीका से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है, तो आपको यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है आधार सर्विस, आपको यहाँ पर आधार सर्विस पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए आपको फिर से बहुत सारा ऑप्शन शो करेगा, तो यहाँ पर आपको सबसे यहाँ पर नीचे आना है और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है आधार लिंकिंग स्टेटस, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ आधार लिंकिंग, फ्रॉम npci server, देख सकते हैं। चलिए अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर फिलअप कर लेना है। इसके बाद जो भी कैप्चा आपको यहाँ पर नीचे में शो कर रहा है, इस कैप्चा को आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। यदि कैप्चा आपको समझ में नहीं आता है तो फिर आप यहाँ पर रिफ्रेश पर क्लिक करके दूसरा कैप्चा ले सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर आधार नंबर फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर आधार नंबर फिलअप करने के बाद जो भी कैप्चा आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है इसको आप यहाँ पर फिलअप कर लीजिए। यहाँ पर आधार नंबर और कैप्चा कोड फिलअप करने के बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। आप दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर आ गया OTP send to your registered mobile number, check your mobile. तो जो भी आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आया होगा। चलिए ओटीपी फिलअप करने के लिए आप नीचे स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं लिखा इंटर ओटीपी, तो आप यहाँ पर ओटीपी फिलअप करेंगे। चलिए फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर ओटीपी फिलअप करने के बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो जो भी आधार के साथ bank account link होगा, जो भी npci के साथ आपका bank account link होगा, यहाँ पर वह शो करेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो भी आपका आधार नंबर है उसका लास्ट चार अक्षर शो कर रहा है। और यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है बैंक लिंकिंग स्टेटस, तो यहाँ पर देखिए एक्टिव लिखा हुआ है, यानी कि हमारा npci के साथ bank account link है और वह एक्टिव है। जितने भी सरकारी योजना का पैसा है हमारे bank account में निश्चित रूप से आएगा, क्योंकि यहाँ पर एक्टिव लिखा हुआ है। यदि आपका यहाँ पर एक्टिव लिखा हुआ नहीं है तो फिर जो भी सरकारी योजना का पैसा है वह आपके bank account में नहीं आएगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखिए लिखा है बैंक लिंकिंग डेट, तो जो भी डेट में आपका bank account npci के साथ लिंक किया गया है यहाँ पर वह डेट शो करता है। इसके अलावा नीचे में आपको बैंक का नाम भी शो करेगा। जो भी आपका bank account आधार से लिंक है, npci के साथ लिंक है, यहाँ पर वह नाम शो करेगा। यानी कि जो भी सरकारी योजना का पैसा है, जैसे कि गैस सब्सिडी का पैसा या फिर छात्रवृत्ति या फिर पेंशन या फिर शौचालय बनवाने हेतु जो सरकारी योजना का पैसा आता है वह आपका इसी bank account में आएगा, जो bank account यहाँ पर लिखा हुआ है। दोस्तों यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि यदि आपका यहाँ पर बैंक का नाम शो नहीं कर रहा है तो फिर आपका यहाँ पर bank account npci से लिंक किया हुआ नहीं है। तो इस तरीका से आप लोग मालूम कर सकते हैं कि आपका bank account npci के साथ लिंक है या फिर नहीं, आपका bank account आधार से लिंक है या फिर नहीं। अब दोस्तों यदि आपको यहाँ पर इस तरीका से शो नहीं हो रहा है, आपका यहाँ पर bank account npci के साथ लिंक नहीं है, यहाँ पर बैंक का नाम शो नहीं कर रहा है, यदि आपका bank account npci के साथ लिंक नहीं है, आधार से लिंक नहीं है, तो फिर आप किस तरीका से अपने bank account को npci के साथ लिंक करेंगे, चलिए आपको डिटेल में बताते हैं। आधार से आपके bank account को npci के साथ लिंक करने के लिए सिर्फ बायोमेट्रिक लेता है, ओरिजिनल aadhar card आपका देखता है, साथ ही फोटोकॉपी aadhar card का लेता है और पासबुक का फोटोकॉपी लेता है। उसके बाद आपके bank account को npci के साथ लिंक कर दिया जाता है। लेकिन किसी किसी बैंक में आधार से सीडिंग के लिए आपको फॉर्म भरना होता है, जो कि npci एक फॉर्म दिया है और आपको यह फॉर्म फिलअप करना होता है और फॉर्म फिलअप करने के बाद आपको ब्रांच में जमा करना होता है। उसके बाद आपको बायोमेट्रिक लिया जाता है, उसके बाद आपके अकाउंट को npci के साथ लिंक कर दिया जाता है। मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप लोग फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं और प्रिंट करा के फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं और ब्रांच में जमा कर सकते हैं। तो चलिए हम देख लेते हैं कि किस तरीका से आप फॉर्म फिलअप करेंगे। दोस्तों मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको ये फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा। यह फॉर्म तीन पेज में है, तो आपको सबसे नीचे आना है और यहाँ पर देखिए लिखा है application for linking seeding Aadhaar number. यदि आपके bank account के साथ aadhar link नहीं है या फिर जो bank account आधार के साथ लिंक है आप उसे चेंज करना चाहते हैं तो दोनों कंडीशन में आपको ये फॉर्म को फिलअप करना है। देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको इसमें ब्रांच का नाम यहाँ पर फिलअप कर लेना है, जो भी ब्रांच में आपका अकाउंट है। इसके बाद यहाँ पर बैंक का नाम आपको फिलअप करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अकाउंट नंबर फिलअप कर देना है। यहाँ पर आप अपना नाम फिलअप करेंगे, पूरा पूरा नाम। यहाँ पर भी आपको अकाउंट नंबर फिलअप कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए तीन ऑप्शन दिया गया, तीनों में आपको टिक कर लेना है, ये तीनों बॉक्स में। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना सिग्नेचर कर देना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दिया गया है। यदि आपका bank account आधार से लिंक नहीं है तो यहाँ पर आपको टिक कर लेना है इस बॉक्स में। इसके बाद यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर फिलअप कर लेना है। लेकिन दोस्तों यदि आपका आधार से bank account link है और आप bank account को चेंज करना चाहते हैं, दूसरा bank account में आधार को लिंक करना चाहते हैं, तो फिर आपको इस बॉक्स में टिक करना है और यहाँ पर जो bank account के साथ आपका aadhar link है वह बैंक का नाम आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। इसके बाद यहाँ पर है आई I N number, तो यहाँ पर आपका जो भी bank account के साथ aadhar link है उस bank account का जो ए टी एम कार्ड होता है उसका पहला छः अक्षर यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है। यदि आपको ये समझ में नहीं आता है तो आप इसे छोड़ सकते हैं, इसको फिलअप करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद ये दोनों कॉलम को आपको छोड़ देना है, इसको फिलअप करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद यहाँ पर सिग्नेचर करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नाम फिलअप कर लेना है। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर फिलअप करेंगे। यदि आपके पास ईमेल आईडी है तो यहाँ पर आप ईमेल आईडी फिलअप कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर है कॉपी ऑफ आधार, तो आधार का कॉपी यानी कि फोटो कॉपी तो आपको लगाना ही होगा। इसके बाद यहाँ पर भी आपको सिग्नेचर कर देना है। फॉर्म को फिलअप करके जो भी बैंक में आप आधार के साथ bank account को लिंक कर रहे हैं उस बैंक में ओरिजिनल aadhar card, इसके अलावा फोटोकॉपी aadhar card का, साथ ही आपके पास पासबुक होना जरूरी है। इसके बाद ये फॉर्म जो आपने फिलअप किया इसको आपको लेके जाना है बैंक में और जमा करना है। बैंक में जाने के बाद आपका बायोमेट्रिक लिया जाएगा, यानी कि आपका अंगूठा लगाया जाएगा। अंगूठे के द्वारा आपका bank account npci के साथ लिंक कर दिया जाएगा। तो इस तरीका से आप लोग अपने bank account को npci के साथ लिंक कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर यदि आप aadhar se bank account को लिंक करते हैं तो यहाँ पर और भी बेनिफिट देखने को मिलता है। जैसे कि यदि आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है और आप यूपीआई रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, यूपीआई पिन सेट करना चाहते हैं, तो फिर बिना एटीएम कार्ड के यूपीआई रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, यूपीआई पिन सेट कर सकते हैं। यूपीआई रजिस्ट्रेशन करने के लिए एटीएम कार्ड का ज़रूरत नहीं होता है। आप लोग आधार नंबर के माध्यम से ही यूपीआई रजिस्ट्रेशन और यूपीआई पिन सेट कर पाएंगे। ये सब बेनिफिट आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पर यदि आपका आधार नंबर bank account के साथ लिंक नहीं है, npci के साथ आपका bank account link नहीं है, तो आप जरूर करा लीजिए। मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस बता दिया है। आपके मन में कोई सवाल लगता है तो comment जरूर कीजिएगा। फिर मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।